ऑनलाइन एजुकेशन में यूट्यूब के माध्यम से नाम कमाने वाले ये महान शिक्षक, हाँ मैं बात कर रहा हूँ खान सर की, मैं बात कर रहा हूँ Avadh Ojha सर की, मैं बात कर रहा हूँ physics wala सर की, हिमांशी मैडम की। इन सब में एक चीज़ तो कॉमन है, नहीं बट अभी मैं इनकी टीचिंग स्किल्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ साउंड क्वालिटी की। जब भी ये पढ़ाते हैं इनके माइक से निकलने वाला साउंड और इनका माइक बहुत कॉमन है। इस क्लिप के माध्यम से आपको समझ में आ जाएगा। आपने जो अभी क्लिप देखी, अगर उसको ऑब्जर्व करोगे तो आपको एक चीज़ कॉमन दिखेगी, वो है ये माइक। इस माइक को देखकर ये मत सोचिएगा ये काफ़ी महंगा होगा, ये एवरेज में है, बट बिलीव करिएगा ये माइक आपकी हर एक प्रॉब्लम को रिजॉल्व करेगा। सस्ता नहीं है, थोड़ा महंगा है। अभी इसका रिव्यू जान लो, इसको समझ लो, जब आपका बजट होगा तब इसे ही खरीदना। तो देखिए इस माइक में आपको एक ये मैनुअल, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लोगे तो इस मैनुअल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें आपको एक यहाँ पर ये मिलता है ट्रांसमीटर, और ऐसा वाला आपको एक ये मिल जाता है माइक, राइट, जो आपने इस वीडियो में देखे थे। और ये आपको मिलता है रिसीवर और एक चार्जर, दो सेल। और क्योंकि ये माइक अलग-अलग स्टैंडर्ड्स पे बना हुआ है तो आपको ये कन्वर्टर्स मिलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी वाले कन्वर्टर मिल जाएंगे आपको। और एक चीज़ आपको ये मिलेगी, ये एक बेल्ट। जब आप इसको माइक को ऐसे लगाते हो तो पीछे से इसका ऐसा एक सपोर्ट ले सकते हो, इसके लिए इस बेल्ट का यूज़ कर सकते हो आप। ये चीज़ें आपको मिलती है माइक में। अब मैं आपको ये माइक का सेटअप करना बता देता हूँ। इस टाइप का जो ये आपको कन्वर्टर मिलेगा, इसको यहाँ पर आप पुश करके आप ऐसे यहाँ पर लगा सकते हैं फर्स्ट। और ये माइक इस तरीके से यहाँ पे ओपन होता है। यहाँ पर आपको लगा लेना है ये जो बैटरी इसके साथ में आती है, बैटरी लगाते ही, और यहाँ से आप इसका पावर कर दीजिए ऑन। ओके, अब यहाँ पे म्यूट और अनम्यूट करने का ऑप्शन है। अब देखिए एक चीज़ क्या होता है, ये जो माइक को जब मैं उठाया मैंने हाथ में ना, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी से मुझे समझ में आ रहा है कि इसकी प्राइस अच्छी खासी क्यों होती है। वायर अक्सर हमारा खींचता है, तो इसकी अगर क्वालिटी अच्छी नहीं होगी ना तो डेफिनेटली आपका माइक बहुत जल्दी ख़राब होगा। बट ये माइक मुझे लगता है ये काफ़ी बेस्ट माइक है। और इसको लगाने का सिंपलेस्ट वे है कि आप इसको ऐसे करके लगा लीजिए, राइट। और इस वाले इसको यहाँ पर कर दीजिए ऐसे फिट, और अगर आप लॉक करना चाहो तो इसको घुमा के आप ऐसे लॉक कर सकते हैं और इसे आप अपने ऐसे पॉकेट में डाल दीजिए, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ जो आपको ध्यान रखना है वो है आपके माइक के साथ में आपको ये ऑर्डर करना होगी। अक्सर टीचर इसको ले लेते हैं क्योंकि सिस्टम से आप जब कनेक्ट करेंगे तो आपको इस केबल की ज़रूरत होगी। इस केबल की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप डायरेक्टली वहां से बाय कर सकते हैं। अगर आप मुझसे परचेस करेंगे तो ये सारे चीज़ें आपको मैं खुद से ही प्रोवाइड करवा दूंगा। अब देखिए यहाँ पर लगाना है हमें इस जैक को, इस जैक को हमने यहाँ पर लगा लिया और इसको कनेक्ट कर लिया हमने, पावर का एक्सटेंशन लगा देना इसको। इसको कनेक्ट कर लिया हमने हमारे पावर से, राइट। और इसको हम डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं हमारे कैमरा या फिर कनेक्ट कर सकते हैं हमारे सिस्टम से। यूजुअली सिस्टम पे कनेक्ट किया जाता है क्योंकि हम ओबीएस के थ्रू लाइव जाते हैं। इस यही ब्यूटी है कि दोनों तरीके से कनेक्ट हो जाएगा आपको। अभी देखिए, अभी ये जो है हमारा एक बार स्टूडियो आप देखेंगे ना, तो मेरा जो ये स्टूडियो है, इस स्टूडियो में आप देखेंगे कि क्वालिटी बहुत अच्छी आती है क्योंकि ऑलरेडी एकॉस्टिक किया हुआ है। मैं आपको इसकी टेस्टिंग बाहर जाके भी करके दिखाऊंगा। तो अभी जो हम माइक यूज़ कर रहे हैं ये वाला माइक है हमारे बोया का, और अब मैं आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ ये वाला माइक जो कि है सेनहाइज़र का माइक। इससे पहले आप डायरेक्ट कैमरे का आउटपुट देख लीजिए। तो ये जो आउटपुट है आप देख रहे हो, ये कैमरे का आउटपुट है, मतलब कैमरे से डायरेक्ट वॉइस ले रहा है। अब इसको एक बार कनेक्ट करिएगा। अब जो आउटपुट आप देख रहे हो ये है हमारे सेनहाइज़र के माइक का। तो अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यार ये माइक क्यों ले, इतना महंगा माइक है, इस माइक को लिया क्यों जाए। तो मैं आपको बता दूं, पहली चीज़ ये माइक बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है इसको यूज़ करने में। जैसे ये माइक लगाना है तो मैंने शर्ट के अंदर से वायर डालना होती है, जब आप टी शर्ट पहनते हो तो ये माइक बिल्कुल काम नहीं करता। तो इससे बेस्ट तरीका यही है कि इसको लगा लिया और पीछे से डाल के इसको प्रॉपर कर लिया, तो ईजी टू यूज़ है। इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा शानदार है, नो डाउट। इससे अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको माइक की कैटेगरी में इस रेंज में तो नहीं मिलेगी, ये बेस्ट है। इसके बाद में आते हैं हम लोग इस चार्जर के बारे में बताता हूँ आपको। ये डीसी करंट है। अब डीसी करंट से फ़ायदा क्या होता है, आजकल हाइब्रिड क्लास का सेटअप बहुत चल रहा होता है। हाइब्रिड क्लास मतलब क्या होता है कि आप एक क्लासरूम में अपने स्टूडेंट्स को भी पढ़ा रहे हो और साथ के साथ आप लाइव भी जा रहे हो। मेड इजी, दृष्टि ऐसी बड़ी कोचिंग ये हमेशा करती है, आप भी कर सकते हो, बहुत इजी सेटअप है। तो वहाँ पर इस माइक का यूज़ होता ही होता है, क्योंकि नॉर्मल माइक जो होते हैं उनकी पावर सप्लाई अगर आप देखोगे तो उसको बैटरी और इसकी तरह चलाया जाता है, तो वो बहुत अच्छा आपको आउटपुट नहीं देते, मतलब आउटपुट को स्प्लिट नहीं कर पाते। पर ये माइक एक आउटपुट तो आपको सिस्टम में दे देगा जो ओबीएस के थ्रू लाइव चले जाओगे, और दूसरा आउटपुट आपको एम्पलीफायर में देगा जो कि एग्जिस्टिंग क्लासरूम में आपको स्पीकर के थ्रू और आपके स्टूडेंट को सुनाई दिया जाएगा। तो इसीलिए डीसी करंट का होने से इसका ये फायदा होता है।
इसके अलावा यहाँ पर आप जब देखोगे तो इसके अंदर आपको एक ऑप्शन मिलता है अपनी वॉइस को बूस्ट करने का। ये देखिए आप, minus ten, zero D B, minus ten, minus twenty, minus thirty. तो आप क्या कर सकते हो कि यहाँ पर अपनी वॉइस अगर आप चिल्ला के बात करते हो या आपका टोन तेज है तो आप यहाँ से इसको कंट्रोल भी कर सकते हो। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, मतलब अगर आपने इसको एक क्लासरूम में कहीं एक साइड पे लगा दिया तो इसको आप कितने दूर लेके घूम सकते हो। तो मैं आपको बता दूं कि इसकी मदद से आप कहीं दूर से दूर चले जाओ 120 फीट, तो बड़े से बड़ा ऑडिटोरियम, बड़े से बड़ा क्लासरूम हॉल हो, इस पर आपका काम चल ही जाएगा। तो ये इसकी बेस्ट है कि इन दोनों की जो वायरलेस कनेक्टिविटी है बहुत स्ट्रांग है। इसके अलावा एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो इस माइक का पावर कंजम्पशन है, ये जो बैटरी लगती है इसकी पावर कंजम्पशन बहुत कम होती है as compare to other mic. ये जो मैंने बोया का माइक लगा के रखा हुआ है, अठारह हज़ार रुपये का माइक है, बट इसके और इसके पावर कंजम्पशन को अगर मैं कंपेयर करूं तो ये टू टाइम्स ज़्यादा कंज्यूम करता है एज कंपेयर टू this. इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए आप ऑटो सिंक्रोनाइजेशन का जो फीचर इसके अंदर है, यहाँ पर ओपन करके आप देखेंगे यहाँ पे ब्लैक कलर का जो बटन है, यहाँ पर सिंक पर क्लिक करेंगे और वैसे ही यहाँ पर ऑटोमेटिकली सिंक हो जाता है। तो ये तो था बेसिक जो आपको समझ में आ चुका होगा। मेरे को लगता है कि इसके बेसिस पे आप मन बना सकते हैं। वॉइस क्वालिटी को और बेहतर समझने के लिए चलिए हम लोग ऐसी जगह पर जाते हैं जहां पर एक्चुअल में बिल्कुल भी नॉइज़ कैंसिलेशन का इंतज़ाम नहीं है। तो मैं आपको मेरे ऑफिस में लेके चलता हूँ। तो देखिए अभी मैं मेरी टीम को ही बोल देता हूँ कि आप नॉर्मली रिएक्ट कर सकते हो, चुप होने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी हम जो यूज़ कर रहे हैं वो बोया माइक यूज़ कर रहे हैं। अब चलिए शिफ्ट करते हैं हम लोग अपने सेनाइजर के माइक पर। तो देखिए अभी भी टीम बात कर रही है। अब मैं बता दूं आपको कि सेम सिचुएशन आपकी क्लासरूम में भी होती है। तो बेस्ट यही है कि देखो अभी आपको कितना डिस्टर्बेंस सुनाई दे रहा है। तो ये बेस्ट चीज़ है इस माइक की कि यहाँ पर पीछे बैकग्राउंड में कुछ भी चल रहा हो उससे कोई मतलब नहीं है, इसको सामने बच्चे बैठे कोई मतलब नहीं है, वही बात सुनता है जो आप बोलते हो। इसीलिए इस माइक को हर बेस्ट फैकल्टी यूज़ करती है और करना चाहती है। ये जो आउटपुट आपने देखा वो मैंने बिना नॉइस रिडक्शन किए, एडिटिंग में भी उस वॉइस से कोई छेड़खानी नहीं करी है, स्ट्रिक्टली अपनी टीम को बोला है। इससे आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों आखिर ये माइक को इतनी हाई लेवल पे यूज़ किया जाता है। हाई लेवल पे यूज़ किया जाता है। अगर आप इस माइक को बाय करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक दे दूंगा, पर आप देखेंगे वहाँ पर प्राइस काफ़ी हाइक है। तो आप मुझसे मेरे स्टूडियो कंसल्टेंसी वाले नंबर पर कांटेक्ट करिएगा, मैं आपको कोशिश करूंगा इस माइक को 25 से 26 हज़ार तक दिलाने की पूरी पूरी कोशिश कर आपको भेज भी दूंगा। तो अगर आप चाहते हो अपने स्टूडियो की कंसल्टेंसी लेना तो आप हमें इस नंबर पर कॉल कर सकते हो। इसके साथ साथ अगर आप अपनी कोचिंग की डिजिटल मार्केटिंग कराना चाहते हो तो आप हमसे जुड़ सकते हो। जिस तरीके का क्वालिटी प्रोडक्ट हम आपके सामने लेके आते हैं उसी तरीके से उतनी क्वालिटी के साथ में हम आपको डिजिटली भी ग्रो कर सकते हैं। इस माइक की एक और खासियत जाते जाते आपको बता दूं कि इस माइक को यूज़ करते समय आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम अगर आती है तो इसमें आपको अच्छी खासी वारंटी मिलती है, जिसकी वजह से आप इसे रिक्लेम कर सकते हो। ये इसका एक बेस्ट पार्ट है। इसके अलावा इसकी प्राइस अगर आप अमेज़न पे देखोगे तो अभी उनतीस हज़ार है और डेफिनेटली आज की डेट के बाद अगर दो तीन महीने बाद चेक करोगे तो ये प्राइस और महंगा होगा, क्योंकि इस चैनल पर जब जब मैंने जिस जिस चीज़ को रिकमेंड किया है प्राइस उसकी बढ़ती गई है। ये चीज़ जो मुझे देखने को मिलती है ना, वो आपका, आप लोगों का प्यार है, आप लोगों का सपोर्ट है और इसी तरीके से प्यार और सपोर्ट बना रहे हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि सही चीज़ें सही लोगों तक पहुंच पाए। अगर आपका बजट है कि मुझे एक लाख दो लाख रुपए स्टूडियो में खर्च नहीं करना, तो इस माइक पे खर्च कर लीजिए। आपको स्टूडियो में अकॉस्टिक कराने का, साउंड प्रूफ कराने का टेंशन ही नहीं है। और अगर आप चाहते हो कि इस माइक को यूज़ कर लो अपने ऑनलाइन कोचिंग या स्कूल में जहां बहुत सारे बच्चे बैठे हैं, तो इससे अच्छा सॉल्यूशन कुछ भी नहीं है। बिना सोचे समझे मैंने बड़ा ठोक बजाकर इसको टेस्ट किया है, आप भी जाकर इसे ले लो, परचेस कर लो। मेरे थ्रू लोगे तो मुझे भी थोड़ा बहुत फ़ायदा होगा और इसी तरीके से मैं आपके लिए वीडियोस बनाते रहूँगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊं मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching.